हर हर महादेव सभी मित्रों को welcome to electronic study YouTube channel. सभी को सुप्रभात। डेली Current Affairs की सीरीज़ में आज ये हमारी आठवीं वीडियो है और रोज़ की तरह ही आज भी हम सेशन के लास्ट में कुछ स्टैटिक जीके के महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना ये सेशन और देखते हैं पहला करंट अफेयर। हाल ही में ईरान में चल रहे राष्ट्रपति पद के चुनाव में सैयद इब्राहिम रायसी ने जीत हासिल करी है। ईरान के विषय में कुछ तथ्य जान लेते हैं। वर्तमान में ईरान के राष्ट्रपति हैं हसन रूहानी। ईरान की राजधानी है तेहरान और ईरान की अर्थव्यवस्था मुख्यतः तेल व प्राकृतिक गैस निर्यात पर निर्भर है। ईरान की मुद्रा पहले रियाल थी, पर अभी पिछले कुछ महीने पहले ही इसकी मुद्रा बदलकर तोमान कर दी गई है, तो इसे आप ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं। एक ऑनलाइन सर्वे के अनुसार 21वीं सदी के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को सर्वाधिक मत प्राप्त हुए हैं। हालांकि इन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है। इनके विषय में कुछ तथ्य जानते हैं। सचिन तेंदुलकर को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है और राजीव गांधी खेल रत्न 2020 में 5 खिलाड़ियों को मिला है, जिसमें पहले हैं रोहित शर्मा जो क्रिकेट से संबंधित हैं, दूसरी हैं मनिका बत्रा जो टेबल टेनिस की खिलाड़ी हैं, तीसरी हैं रानी रामपाल जो हॉकी की प्लेयर हैं, चौथी हैं विनेश फोगाट जो एक रेसलर हैं और पांचवी हैं मरियप्पन थंगावेलु, ये एक पैरा एथलेटिक्स हैं। तो इसे आप ध्यान रखिएगा। और 2014 में सचिन तेंदुलकर को भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न भी मिल चुका है। भारत रत्न भारत सरकार का एक सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है जो कला, साहित्य, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा और खेल के क्षेत्र में विशिष्ट राष्ट्रीय सेवा के लिए प्रदान किया जाता है और इसकी स्थापना पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा 2 जनवरी 1954 को की गई थी। हालांकि जनता पार्टी द्वारा इस राष्ट्रीय पुरस्कार को 1977 में बंद कर दिया गया था, परंतु 1980 में कांग्रेस सरकार ने इसे पुनः प्रारंभ किया है। और इसमें एक महत्वपूर्ण बात यह है कि इसके लिए कोई भी धनराशि प्रदान नहीं करी जाती है, केवल एक मेडल दिया जाता है जिसमें एक पीपल का पत्ता होता है, उस पर सूर्य की छवि अंकित होती है और देवनागरी लिपि में भारत रत्न लिखा रहता है। और सबसे पहली बार भारत रत्न 3 लोगों को दिया गया था। पहले थे चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, दूसरे थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और तीसरे थे डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमन। तो इतनी बातें आप ध्यान रखिएगा।
अगला देखते हैं, दुनिया के सबसे ताकतवर चुंबक का निर्माण फ्रांस के द्वारा किया गया है और इस चुंबक का नाम है सेंट्रल सोलेनॉइड। और यह चुंबक इतना ताकतवर है कि इसमें हवाई जहाज उठाने की भी सक्षमता है, तो इसे आप ध्यान रखिएगा। अब फ्रांस की बात हुई है तो आपको ज्ञात होगा कि अभी हमारे देश में राफेल मंगाए गए हैं जो कि फ्रांस से ही आए हैं। तो कुछ तथ्य जान लेते हैं। राफेल एक उन्नत किस्म का फाइटर प्लेन है जिसे फ्रांस की द सॉल्ट एविएशन कंपनी के द्वारा बनाया गया है। भारत और फ्रांस के मध्य 36 राफेल विमानों के लिए समझौता 2016 में हुआ था और 29 जुलाई 2020 को भारत के हरियाणा के अम्बाला एयरबेस पर ये आ चुके हैं। और इस प्रकार भारत राफेल पाने वाला विश्व का चौथा देश बन गया है। तो इससे पहले जो तीन देश हैं जिनके पास राफेल है वे हैं फ्रांस, इजिप्ट, कतर और चौथा अपना भारत है। और फ्रांस से सबसे पहले राफेल इजिप्ट ने खरीदा था। तो इतनी बातें आप ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, विश्व शरणार्थी दिवस 20 जून को हम ऑब्जर्व करेंगे और 2021 की थीम है together we heal, learn and shine. आप देखते होंगे कि जब भी देश में कोई युद्ध या महामारी की स्थिति आती है तो सबसे ज़्यादा जो परेशानी होती है वो शरणार्थियों को होती है। तो उनके लिए एक सहानुभूति और उनके सम्मान के लिए हम इस दिवस को मनाते हैं, तो इसे आप ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, स्पोर्ट्स वेयर ब्रांड प्यूमा के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में युवराज सिंह को चुना गया है। कुछ अन्य स्पोर्ट्स के या कुछ अन्य ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर्स को हम देख लेते हैं। Punjab anti corona virus vaccination programme के ब्रांड एम्बेसडर हैं सोनू सूद, वीवो के ब्रांड एम्बेसडर हैं विराट कोहली, नाडा के ब्रांड एम्बेसडर हैं सुनील शेट्टी और ASICS के ब्रांड एम्बेसडर हैं रविंद्र जडेजा। यह एक जापानीज स्पोर्ट्स ब्रांड है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर हैं Madhuri Dixit, fit India movement के ब्रांड एम्बेसडर हैं कुलदीप हांडू। अगला करंट अफेयर देखते हैं। मियाजाकी आम का संबंध मध्य प्रदेश राज्य से है और यह दुनिया का सबसे महंगा आम है। इसकी कीमत दो लाख सत्तर हज़ार रुपये प्रति किलोग्राम है। इसके विषय में कुछ अन्य तथ्य देखते हैं। मियाजाकी आम की पैदावार मुख्य रूप से जापान में होती है। यह आम जापान के क्यूशू प्रांत के मियाजाकी शहर में उगाया जाता है। इसी आधार पर इसका नामकरण हुआ है। और यह लाल रंग का आम होता है जिसमें एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं। अब मध्य प्रदेश की बात हुई है तो इसके विषय में कुछ तथ्य देखते हैं।
मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश की राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल और आनंदीबेन पटेल वर्तमान में उत्तर प्रदेश की भी राज्यपाल हैं। मध्य प्रदेश को हम टाइगर स्टेट ऑफ इंडिया और हार्ट ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। और मध्य प्रदेश में ही आपको सबसे ज़्यादा संख्या में नेशनल पार्क मिलेंगे। टोटल दस हैं यहाँ। दूसरे नंबर पे अंडमान, जहाँ पर नौ नेशनल पार्क हैं और तीसरे पे अब असम हो गया है, जहाँ पर सात नेशनल पार्क हैं। तो देखते हैं इनमें से कौन कौन से हैं। प्रमुख कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, ये मुख्य हैं कुछ। और अभी मध्य प्रदेश में ही मिशन ग्रामोदय योजना शुरू की करी गई है, जिसका उद्देश्य है ज़रूरतमंदों को आवास उपलब्ध कराना। और सरकार का लक्ष्य है कि 2022 तक सभी के लिए आवास हो जाएगा। और युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान भी मध्य प्रदेश में ही शुरू किया है, शुरू किया गया है, जिसका उद्देश्य है कोविड नाइन्टीन संबंधी जो भी चीज़ें हैं उनके प्रति लोगों में जागरूकता पैदा करना। तो Current Affairs की श्रृंखला में आज के लिए इतना ही। अब देखते हैं आज जो कुछ प्रमुख खिलाड़ी हैं उनके उपनाम क्या-क्या हैं। तो शुरू करते हैं। पहले हैं मेजर ध्यानचंद, इनको हम हॉकी के जादूगर कहते हैं और इनके जन्म दिवस के रूप में ही हम राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं, जो कि उनतीस अगस्त को होता है। और दूसरी हैं पीटी उषा, इनको उड़न परी या पायोली एक्सप्रेस के नाम से भी जानते हैं। मिल्खा सिंह, इनको फ्लाइंग सिख के नाम से जानते हैं, जिनका अभी दो दिन पूर्व ही निधन हो गया है। शोएब अख्तर, इनको रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से जानते हैं। मैरी कॉम का उपनाम है super mom. Sourav Ganguly Bengal tiger. Viswanathan Anand tiger of Madras. Harbhajan Singh को टर्मिनेटर के नाम से जानते हैं। कपिल देव को हरियाणा हरिकेन के नाम से जानते हैं। और जो सचिन तेंदुलकर को सचिन तेंदुलकर हैं उनको मास्टर ब्लास्टर बोला जाता है, इनको आप ध्यान रखिएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद सभी को।